और आज हम डाइबिटीज या जिसे की मधुमे भी कहा जाता है इस बीमारी के बारे में बात करेंगे डाइबिटीज एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपके ब्लड शुगर लेवल्स या ब्लड ग्लुकोस लेवल्स काफी जादा बढ़ जाते हैं अब शरीर में उर्जा का मुख्य स्रोथ ग्लुकोस या खाने से प्राप शुगर ही होता है और इस उर्जा को शरीर के द्वारा यूज करने के लिए इंसुलिन नामक एक हॉर्मोन होता है जो की जरूरी होता है डायबोटीज के मरीजों में या तो इंसुलिन बिल्कुल नहीं बनती या परियाप मातरा में नहीं बनती या जो इंसुलिन बनती है उसका शरीर ठीक से उप्योग नहीं कर पाता इस वज़े से ब्लड शुगर या ब्लड ग्लुकोस कोशिकाओं तक या मासपेशियों तक नहीं पहुँच पाता और इसका स्तर ब्लड में बढ़ता चला जाता है साल दर साल ये बढ़े ग्लुकोस लेवल की वज़े से अन्य समस्यां पैदा हो सकती है जैसे ज़दे रोग की समस्या डायविटीज के पेशिंट्स में बढ़ सकती है या किग्नी की समस्यां भी डायविटीज के मरीजों में आ सकती है डाइबिटीज का उपचार काफी सरल है, कुछ डाइट, एक्सराइज और प्रॉपर दवाईयों से इसका इलाज सक्षम है और इसके लिए जल्ग से जल्ग अपने स्वासित चिकित सकसे अवश्य मिलें